दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि जल जाने पर क्या-क्या घरेलू और आयुर्वेदिक उपाय कर सकते हैं जिससे जले हुए व्यक्ति को तुरंत राहत मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि लोग किचन में खाना बनाते समय कभी आग से तो कभी गर्म बर्तन को पकड़ने से, गर्म पानी, गर्म दूध, कई बार गर्म भाप से तो कभी गर्म चाय या फिर बिजली के किसी उपकरण या आग से जल जाते हैं। ऐसी स्थिति में शरीर में बहुत तेज से जलन होने लगती है और ज़्यादातर तो फफोले पड़ जाते हैं, जो आपके तकलीफ़ को कई गुना बढ़ा देते हैं। ऐसे में कुछ घरेलू उपाय आपकी मदद कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि आग शरीर के कपड़े आदि में लग जाती है। ऐसी स्थिति में पहले आग को बुझाने की कोशिश न करें, बल्कि कपड़ों को निकाल कर फेंक या फिर चीर कर कपड़े को निकाल देना चाहिए। यदि कपड़ा निकालने या चीरने में कठिनाई हो तो किसी भी मोटे कपड़े या कंबल से शरीर को चारों तरफ से ढक कर एकदम दबा देना चाहिए। इस प्रकार कपड़ों में लगी हुई आग शीघ्र ही शांत हो जाती है। आग बुझाने के बाद यदि शरीर कम जला हो तो तुरंत घरेलू उपचार करना चाहिए या फिर किसी वैद्य या डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इसके अलावा कुछ घरेलू उपाय बताए जा रहे हैं जिससे जले हुए व्यक्ति को तुरंत आराम मिलता है। आप इनमें से कोई उपाय अपना सकते हैं। नंबर एक, किसी भी कारण से त्वचा जल जाए तो उस पर तुरंत ठंडा पानी डालें और पानी को तब तक डालते रहना चाहिए जब तक जलन कुछ कम ना हो जाए। ऐसा करने से फफोले नहीं पड़ते हैं। इसके बाद जले हुए स्थान पर ठंडे पानी में कपड़ा भिगोकर लपेट दें ताकि जलन और फफोलों का खतरा और भी कम हो जाए। नंबर दो, यदि हाथों में जला हो तो तुरंत हाथों से जेवर, घड़ी या कपड़ा को निकाल दें ताकि सूजन या फफोले पड़ने पर परेशानी ना हो सके। भूल कर भी कभी जले हुए स्थान पर बैंडेड नहीं लगाना चाहिए। नंबर तीन, आलू को पीसकर पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को जले हुए स्थान पर लगाने से जलन शीघ्र ही समाप्त होती है। नंबर चार, करौंदे के पत्ते का रस लगाने से दाह की जलन शांत हो जाती है। नंबर पाँच, जलन समाप्त होने के बाद लीची और ताज़ा घी अथवा साफ एरंड का तेल लगाना चाहिए। नंबर छः, जला हुआ स्थान कभी भी खुला नहीं छोड़ना चाहिए। ज़्यादा जले हुए शरीर या मुख आदि कोमल स्थान के जल जाने पर तुरंत चिकित्सा न करके किसी योग्य डॉक्टर या चिकित्सक से चिकित्सा करानी चाहिए। नंबर सात, जले हुए स्थान पर नल या किसी बर्तन से साफ पानी धीरे धीरे गिराएं। नंबर आठ, तुलसी के पत्तों का रस जले हुए स्थान पर लगाने से जले हुए भाग पर दाग होने की संभावना कम हो जाती है। नंबर नौ, तिल को पीसकर लेप बनाएँ और इसे लगाएँ, इससे जलन और दर्द नहीं होगा। तिल का पेस्ट लगाने से जलने वाले स्थान पर दाग नहीं पड़ता है और यदि दाग पड़ गए हैं तो वह चला जाता है। नंबर दस, जल जाने पर या यदि आपको कुछ न मिले तो टूथपेस्ट लगाने से तुरंत जलन शांत हो जाती है। नंबर ग्यारह, जले हुए स्थान पर तुरंत पानी में नमक डालकर गाढ़ा, याद रहे, गाढ़ा घोल बनाएँ और प्रभावित स्थान पर लगाएँ। इससे ठंडक भी मिलेगी और त्वचा पर फफोले भी नहीं पड़ेंगे। नंबर बारह, जलने के बाद संक्रमण फैलने की आशंका ज़्यादा होती है, इसलिए टिटनेस का इंजेक्शन ज़रूर लगवाएँ। इसके अलावा आप जहाँ पर हों, यदि वहाँ पर आग लगी हो तो आप फर्श पर लेट जाएँ और धुएँ की परत से नीचे रहने की कोशिश करें। अगर आग पूरे कमरे में फैल रही हो तो घबराएँ नहीं, खुद पर काबू रखें और बाहर निकलने की कोशिश करें।